नमस्कार, मैं हूं शंकर विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं today's statement. पिछले पाँच दशक से भोजपुरी भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल करने की मांग हो रही है। बार बार आश्वासन मिलने के बाद भी इस भाषा को आठवीं अनुसूची में जगह नहीं मिली। लेकिन इस बार संसद में कुछ भोजपुरी भाषी सांसदों ने जिस तरीके से आवाज़ उठाई है, उससे यह लगने लगा है कि मोदी सरकार भोजपुरी भाषा को बहुत जल्द ही आठवीं अनुसूची में शामिल कर लेगी। देश की कुल 22 भाषाएं आठवीं अनुसूची में शामिल हैं। इनमें से 14 भाषाएं संविधान में शामिल हैं। इनमें से कई भाषाएं ऐसी हैं जिसे बोलने वालों की संख्या बहुत ही कम है, जबकि लगभग 25 करोड़ लोगों के द्वारा बोली जाने वाली भोजपुरी भाषा आज भी उस अनुसूची में शामिल होने की राह खोज रही है। बिहार की ही दो भाषा मैथिली और संथाली आठवीं अनुसूची में दर्ज है, जबकि इस भाषा को बोलने वाले लोगों की संख्या भोजपुरी भाषियों से कई गुना कम है। भाजपा के बैनर पर पहली बार सांसद बने फिल्म स्टार रवि किशन ने संसद में भोजपुरी गीत गाकर अपनी मांग रखने की कोशिश की। हालांकि जब वो गाना गा रहे थे तब लोकसभा स्पीकर ने जरूर उन्हें टोका और कहा कि आप गाना मत गाइए, अपनी बात कहिए। जरा आप भी सुनिए रवि किशन का वो गीत और देखिए उनके अंदाज को।
इसे आठवीं अनुसूची में ले आएंगे, अब हमारी सरकार इसे ले आएगी। महोदय ये बहुत देखिए ना, हे गंगा मैया तो है पियरी चढ़ैबो, सैया से कर द मिलनवा।
गाने की कथा बाद में कर लेंगे कभी, अभी तो आप बोलो।
हाय रा। लेकिन महोदय, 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 ये मिठास इस भाषा की, महोदय मैं विनती करता हूं हाथ जोड़ के अपनी सरकार से, निवेदन है मेरा कि इसे आठवीं अनुसूची में महोदय।
इनके अलावा छपरा के सांसद राजीव प्रताप रूढ़ि ने भी भोजपुरी को आठवीं अनुसूची में डालने की मांग रखी। लोकसभा में शपथ लेते समय कुछ देर तक उन्होंने भी भोजपुरी में बात कर यह बताने की कोशिश की कि यह भाषा कितनी मधुर है।
अब जबरदस्ती हम करे के बाद हमनी के अध्यक्ष जी बड़ा चिंता के विषय बा, भोजपुरी होत नहीं खे, हमनी शपथ ले तनी।
मोदी अपने संबोधनों में कई बार भोजपुरी भाषा का इस्तेमाल कर चुके हैं। उनके भोजपुरी प्रेम को देखते हुए भोजपुरी भाषियों को लगने लगा है कि इस बार शायद उनकी मांगें पूरी हो जाएंगी। वैसे यहाँ बता दें कि मॉरिशस में भोजपुरी भाषा वहाँ की दूसरी सबसे बड़ी भाषा है। इसके अलावा सूरीनाम, गुयाना, त्रिनिदाद और टोबैगो तथा फिजी में भोजपुरी भाषा बड़े आराम से बोली जाती है। उम्मीद की जानी चाहिए कि प्रधानमंत्री मोदी भोजपुरी भाषियों की भावनाओं को समझते हुए शीघ्र ही कुछ अच्छा फैसला ले लेंगे।